Hey guys, welcome back to our channel the wheel of fortune 709 tarot। आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ओम मणिपद्मे हम ओम साई राम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हूं सुरभि, आ गई हूं फिर से आप लोगों के लिए एक और नया नया प्यारा प्यारा बढ़िया बढ़िया सा वीडियो लेकर <laughs> एक नया रीडिंग लेकर। और इस रीडिंग का टॉपिक है कि भाई आपकी जो विश है क्या वो पूरी होगी, अगर होगी तो कब तक होगी और कैसे होने वाली है। कैसे से मेरा मतलब है गाइडेंस से। ओके, तो आज ना ढेर सारा गाइडेंस मैं आपको दूंगी क्योंकि ढेर सारे कार्ड्स मैंने रख रखे हैं यहाँ पर टेबल पर। अ, बड़ा अच्छा लगता है मुझे गाइड करना लोगों को और ऐसे ही कार्ड्स मैं ज़्यादातर मंगवाती हूँ जहाँ पर लोगों को गाइडेंस मिले, है ना। क्योंकि देखो प्रॉब्लम्स तो सभी की लाइफ में हैं, लेकिन हमें प्रॉब्लम्स नहीं सुननी है ना सिर्फ, हमें उनका सोल्यूशन भी चाहिए। तो सोल्यूशन कहाँ से मिलेगा? जब Angels हमें गाइड करेंगे, वही हमारा सोल्यूशन है। तो वो सारे कार्ड्स मैंने रख रखे हैं, आपको एक एक करके दिखाऊंगी मैं। तो ढेर सारा गाइडेंस होगा आज, जो भी ब्लॉकेजेस होंगे वो हमें पता चल जाएंगे और उसके अकॉर्डिंग मैं आपको गाइडेंस दूंगी। बट इसके बाद भी गाइज मैं बता दूं कि जनरल रीडिंग है तो ज़रूरी नहीं कि सारी बातें जो मैं आपको बताऊं वो आपसे रेजोनेट ही कर जाएं। करती है तो अच्छी बात है, नहीं करती है तो कोई बात नहीं, फिर से मैं इसी टॉपिक पर वीडियो अपलोड कर दूंगी, वो आप देख लेना। ओके, निराश उदास होने की ज़रूरत नहीं है। <laughs> अगर आपको यहाँ से गाइडेंस नहीं मिलता है, अगर रीडिंग आपसे रेजोनेट नहीं होती है, इसका मतलब है कि mother universe अभी आपको कुछ बताना नहीं चाहती हैं। होता है ऐसा, सब कुछ डिवाइन टाइमिंग पर ही होता है, ठीक है। तो तब तक आपको क्या करना है, तब तक आपको मैनिफेस्ट करना है, मेडिटेशन करना है, ठीक है। ये दो चीज़ें करनी है, खुश रहना है और जो भी आगे होगा वो देखते जाएंगे। Go with the flow, okay, surrender कर देना है। और जिनसे रेजोनेट होता है उनके लिए जो भी गाइडेंस मिलेगा उनको फॉलो करना है, ठीक है। चाहे परिस्थितियां कैसी भी हों, चाहे सामने से अंधकार ही आपको क्यों ना दिख रहा हो, लेकिन जो गाइडेंस आपको मिलेगा वो आपको फॉलो करना पड़ेगा, इस विश्वास के साथ कि आगे सब कुछ अच्छा होगा, ठीक है। एंड गाइज ये Timeless reading है तो आप लोग इसको कभी भी देख सकते हो और इस चैनल पर जितने भी रीडिंग्स हैं ना गाइज वो सारे ही Timeless हैं, तो आप कभी भी देख सकते हो। मैं Timeless रीडिंग्स ही बनाती हूँ क्योंकि जब भी आपका दिल करे आप रीडिंग्स देख सकते हो, आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको मिल सकता है। गाइज ये genderless reading है तो फ़र्क नहीं पड़ता है आप मेल कैटेगरी में आते हो, फीमेल कैटेगरी में आते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप ये रीडिंग्स देख सकते हो। Okay and guys 709 tarot family जो है वो भाई सभी के लिए है। यहाँ पर धर्म और जाति को लेकर कोई भेदभाव नहीं होता, आप किस धर्म या जाति के हैं कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप रीडिंग देख सकते हैं, गाइडेंस ले सकते हैं। ओके, हमारा जो धर्म है वो है ह्यूमैनिटी एंड काइंडनेस, यानी कि मेरा और इस 709 tarot फैमिली का जितने भी मेंबर्स हैं, जो इस फैमिली के मेंबर्स हैं वो सभी हीलर्स हैं, खुद को हील करते हैं, दूसरों को हील करते हैं, गाइड करते हैं, जितना हो सकता है लोगों को प्यार करते हैं, उनका सम्मान करते हैं। आप अगर इस फैमिली का हिस्सा बनोगे तो आपको भी वही मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर किसी तरीके का भेदभाव नहीं होगा, तो आप ये रीडिंग्स देख सकते हैं। तो चलिए गाइज आज की रीडिंग शुरू करते हैं और देखते हैं आपका जो सपना है वो पूरा होगा या फिर ना। नहीं, नहीं कहूँगी। <laughs> अगर मुझे ऐसा कुछ लगा कि कोई ब्लॉकेजेस हैं तो मैं गाइडेंस दूंगी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। All the best.
हेलो गाइस, तो जिन्होंने चूज़ किया है ये वाला ग्रुप जहाँ पर इनिशियल्स आते हैं A C E G I J L N P R T V X, तो देखते हैं आपके लिए क्या कुछ आता है यहाँ पर। अ, जो भी आपके ड्रीम्स हैं वो पूरे होंगे, कब तक होंगे और आपको क्या करने की ज़रूरत है, तो चलिए देखते हैं। ओके ओके, मैं ले रही हूँ, कार्ड्स खुद ही आए हैं तो मुझे ले लेने चाहिए। तो यहाँ पर है एट ऑफ सोर्ड्स, ओके, यहाँ पर है page of pentacles, okay, four of swords, ten of wands. All right, तो जिन्होंने ये वाला ग्रुप सिलेक्ट किया है, ग्रुप नंबर वन, बताना चाहूँगी, अ, उनकी करंट एनर्जी के बारे में। ओके, थोड़ा मैं पास्ट का भी बताऊंगी, थोड़ा प्रेजेंट का भी बताऊंगी, ताकि आपको अ, समझ आ सके कि आपकी रीडिंग है या फिर नहीं। सबसे पहले मैं राशियों की बात करूंगी, जो कि, अ, मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आप एयर साइन हो सकते हो, Libra, Gemini, Aquarius, earth sign भी हो सकते हैं कुछ लोग यहाँ पर, और फायर भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। हम्म, ओके ओके, तो यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं, अ, एक एक करके मैं बताती जाऊंगी जो भी एनर्जी मुझे मिल रही है, तो जो सिनेरियो आपसे रेजोनेट हो आप उसको रख लेना, ठीक है। गाइडेंस तो I think वही सेम ही होगा, अ, लेकिन सिचुएशन, अ, अलग-अलग हो सकती है। सो यहाँ पर मुझे लग रहा है कि कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं जिनका या तो रिसेंटली डिवोर्स हुआ है या फिर पहले से हो रखा है, ठीक है, काफ़ी साल हो गए हैं, अ, शायद तीन साल या फिर उससे भी ज़्यादा। और हो सकता है कि आपके बेबी भी हों, ठीक है, बेबी हो सकते हैं या फिर एक, अ, एक बच्ची हो सकती है शायद, ठीक है, पता नहीं, मुझे फीमेल एनर्जी आई तो मैंने ऐसे बोल दिया कि हो सकता है आपकी बच्ची हो, या कुछ लोगों के हो सकता है कि दो से तीन बच्चे हों, ठीक है। अ, I think आप ही सब कुछ देख रहे हो अभी हाल फिलहाल में, अम, अपने करियर को देख रहे हो, अपने बच्चों के फ्यूचर के बारे में सोच रहे हो, जिस कनेक्शन में थे शायद मुझे ऐसा तो नहीं लगता कार्मिक, लेकिन कार्मिक soulmate हो सकता है। मतलब ऐसा देखो, यहाँ पर कुछ लोगों के लिए मुझे ये लग रहा है कि जब आपने डिवोर्स लिया होगा तो बड़े ही आ, मतलब सहमति से लिया होगा। जो आपके हस्बैंड या वाइफ होंगे तो उन्होंने आपको आ, बोल दिया होगा कि ठीक है कोई बात नहीं, नहीं बन रही तो अलग हो जाते हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है फाइट हुई हो और उसके बाद डिवोर्स हुआ हो, लेकिन काफ़ी सारे लोगों के लिए मुझे लग रहा है कि फाइट वाइट नहीं हुई, आराम से सब कुछ हो गया। रिस्पेक्ट करते थे आप दोनों एक दूसरे की और फिर सोचा कि ठीक है नहीं चल रहा तो छोड़ देते हैं। लेकिन उससे कहीं ना कहीं आपके करियर पर फ़र्क आया है। मुझे ऐसे लगता है कि जब आप उनके साथ थे तब तो आप बहुत अच्छा कर रहे थे, लेकिन जब आप उनसे अलग हुए तो कहीं ना कहीं आपको ये लगा कि पता नहीं आप अकेले सब कुछ हैंडल कर पाओगे या फिर नहीं। वो एक डर है आपके अंदर और वो अभी तक है। आप कुछ शुरुआत करने का सोचते हो लेकिन यही डर कि पता नहीं कैसे होगा, क्या होगा, कर भी पाएंगे या फिर नहीं कर पाएंगे, और ये सब कुछ सोचते हुए ओवर थिंक करते हुए फिर आप शांत हो जाते हो कि ठीक है अब फिर कभी देखते हैं। लेकिन होता वही है ना कि कल करे सो आज कर, आज करे सो अब, यानी कि अभी कर लो तो कर लो, अगर टालते रहोगे तो नहीं हो पाएगा। तो कुछ कुछ इस तरीके की एनर्जी है। अब मैं बात करूंगी उन लोगों की जिनका डिवोर्स नहीं हुआ, मतलब शादी ही नहीं हुई, अनमैरिड हैं, तो उनके साथ में ऐसा मुझे यहाँ पर फील हो रहा है कि हो ना हो जिम्मेदारियां आप पर हैं। अब आप क्या करते हो वो आपको पता होगा। हो सकता है आपकी अपनी फैमिली, आपके पेरेंट्स, भाई बहनों की जिम्मेदारियां आप पर हो, जिम्मेदारियां काफ़ी सारी हैं आप पर, और जिनको आप देख रहे हो बहुत थकान भी हो जाती है आपको, लेकिन उसके बाद भी फिर आप करते रहते हो क्योंकि प्यार बहुत है, लगाव बहुत है, जिनकी जिम्मेदारियां आप उठा रहे हो। कुछ लोगों के लिए मुझे ये भी लग रहा है कि हो सकता है आप स्ट्रगल कर रहे हैं अपने करियर के लिए, अगर फैमिली को नहीं देख रहे हैं, अनमैरिड भी हैं, तो शायद अपना करियर आप, आप जो चाहते हो, जो बनना चाहते हो, मुझे ऐसे लगता है कि काफ़ी सारे ड्रीम्स हैं आपके, काफ़ी बड़े ड्रीम्स हैं, और जो ड्रीम्स हैं उनको, उनका पूरा होने के चांसेस आपको बहुत कम लगते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं या तो कंपटीशन है या फिर आपको सपोर्ट नहीं है। ठीक है, कुछ इस तरीके की चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं। ओवरऑल अगर मैं एनर्जी आपको बताऊं तो बहुत ही थके हुए हैं, कंफ्यूज्ड हैं, कन्फ्लिक्टिंग एनर्जी में हैं, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हैं। आपको ये लग रहा है कि शायद अब कुछ नहीं रहा, आप जहाँ पर खड़े थे अभी भी वहीं पर खड़े हुए हैं, कुछ आगे बढ़ता नहीं, बढ़ता है तो फिर पीछे आ जाता है। ठीक है, कुछ ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पर मालूम दे रही है। तो अगर आपसे ये सब कुछ रेजोनेट होता है तो अब आप ये रीडिंग आगे देखें, वरना आप इसको रहने दें। ठीक है, अगर मैरिड हैं उनके लिए बताऊंगी, अगर मैरिड हैं तो वहाँ पर भी मुझे लग रहा है कि सेपरेशन आपका चल रहा है और कहीं ना कहीं आप हैंडल तो करने की कोशिश कर रहे हो बट आपको सपोर्ट नहीं मिलता। ये मुझे मतलब वो मोटिवेशन, कोई मोटिवेट करने वाला नहीं है, कोई सपोर्ट करने वाला नहीं है, और अकेले कोई बंदा क्या ही कर ले। तो ये चीज़ें मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। ओके, और देखते हैं यहाँ पर क्या आता है आपके लिए। यस, एक्शन लेने की हम्म ज़रूरत है, सोचते हैं लेकिन कर नहीं पाते। ओके, देखते हैं आगे।
Sun, okay, Knight of Swords, Eight of Pentacles, Nine of Pentacles and one final card, Temperance. Okay, fine. वही है जो मैंने आपको बताया था, नाइन ऑफ कप्स है यहाँ पर बॉटम ऑफ द डेक। देखो विश जो भी आपकी है, कैमरा ठीक कर लेती हूँ पहले मैं, दिख रहे हैं ना कार्ड्स। देखो विश जो भी आपकी है ना वो पूरी हो जाएगी, उसमें कोई शक नहीं है। लेकिन पता है आपके साथ में दिक्कत क्या है? आपके साथ में दिक्कत ये है कि आपको ये लगता है कि पहले से आपको पता चल जाए कि इसमें सक्सेस है या फिर नहीं है। अगर मुझे कोई बता दे, क्लैरिटी दे दे कि सक्सेस नहीं है तो मैंने ट्राई ही नहीं करना, ओके। और अगर पता चले कि सक्सेस है, सक्सेस है तो फिर आगे ट्राई करते हैं। और होता क्या है, यूनिवर्स क्या चाहती है? यूनिवर्स चाहती है कि आप अपना कर्म करो, ठीक है, ऐसा हो जाता है। और इसीलिए कहीं ना कहीं आपको वो क्लैरिटी नहीं मिल पाती होगी जो कि आप चाहते हैं, या फिर आपको क्लैरिटी मिलती भी होगी तो ऐसी मिलती होगी जो आपको संतुष्टि ना दे, ठीक है, जो आप सुनना चाहते हैं वो आपको सुनने को नहीं मिलता, कुछ ऐसा ज़रूर होता होगा। और <laughs> ऐसे चलते ना आप फिर आगे कभी कुछ कर ही नहीं पाओगे गाइस, पता है, क्योंकि आपकी जो मैं कार्ड्स देख रही हूँ, जो ओवरऑल एनर्जी देख रही हूँ, पता है आपके साथ क्या है, आपकी किस्मत में है बहुत कुछ, लेकिन आपको मिलेगा सिर्फ तब जब आप मेहनत करोगे। देखो यहाँ पर क्या है, eight of pentacles with nine of pentacles, यानी कि अगर आपको अबंडेंस चाहिए, ये ड्रीम कुछ भी हो सकता है। ज़्यादातर लोगों के लिए मुझे लग रहा है ये करियर से जुड़ा हुआ है, स्टेबिलिटी से जुड़ा हुआ है, और भाई रिलेशनशिप की भी बात हो सकती है, पर्सनल लाइफ से भी जुड़ा हो सकता है, ड्रीम तो ड्रीम है, कोई भी हो सकता है। लेकिन जो भी ड्रीम है यहाँ पर आपको मेहनत करने के लिए बोला गया है। यूनिवर्स ये कह रही है कि भाई हमने तो आपको सब कुछ दे दिया। जैसे आप एक पेंटिंग बनाने बैठे, ठीक है, जैसे आपने सोचा कि भाई आज पेंटिंग करने का मूड है और बैठकर बढ़िया सी कोई पेंटिंग करते हैं, तो आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी? कलर्स की, ब्रश की, पेंसिल की, इन सारी चीज़ों की ज़रूरत होगी, राइट, है ना। तो यूनिवर्स वही कह रही है कि जो अगर आपको पेंटिंग करनी है तो जो सामान आपको चाहिए था वो मैंने आपके सामने लाकर रख दिया, अब आप हाथ ही नहीं उठा रहे, ब्रश चला ही नहीं रहे, इस डर से कि कहीं ऐसा तो नहीं कि मैंने ब्रश चलाया तो वो ख़राब हो जाए, जो पेपर है वो ख़राब हो जाए, या पेंटिंग है वो बड़ा भद्दा सा बन जाए, फिर क्या रह जाएगा, मेरा दिल टूटेगा, जो देखेंगे वो भी ताने मारेंगे कि अरे जब तुम्हें आता नहीं था तो तुमने पेंटिंग करनी शुरू काहे करी, है ना। लेकिन होता क्या है, होता यह है कि जब तक हम ट्राई करते नहीं तब तक नहीं हो पाता। आप अगर ब्रश उठाओगे ही नहीं और चलाओगे ही नहीं तो पेंटिंग कैसे सीख पाओगे, कैसे कर पाओगे? पॉसिबल ही नहीं है, है ना। तो रिस्क तो लेना पड़ेगा। और अगर आपसे कोई ये कह दे कि हाँ आप बनाओ, बनेगा ही बनेगा, मतलब आपकी एनर्जी कुछ ऐसी है कि कोई ये कह दे कि हाँ काम होकर ही रहेगा तब तो हम शुरू करें, वरना रहने दें, तो ऐसा नहीं होता हमेशा। और उसके कहने से क्या सच में हो जाएगा? अगर किसी ने आपसे ये कह दिया कि हाँ भाई आप ब्रश उठाओ तो आपकी बन के ही रहेगी पेंटिंग, तो ज़रूरी है बनी जाएगी। <laughs> इसलिए आपको क्या करना है, आपको कर्म करना है, ठीक है। आगे बढ़ो, एक्शन लो, जो चाहते हो वो होगा, लेकिन बैठे बैठे कुछ नहीं होगा, ठीक है। एक्शन लेना ही पड़ेगा। आगे अबंडेंस है बाय द वे, मैं आपको बता दूं, वैसे पता है आपको, मुझे बता मुझे बताना नहीं चाहिए था ये आपको कि अबंडेंस है और आपको सक्सेस मिलेगी, क्योंकि आपकी, मैंने कहा ना आपकी किस्मत में यही है कि आप जब कर्म करोगे तभी उसका फल आपको मिलेगा। और जब आप कर्म करते हो तो उतार चढ़ाव आते हैं, बड़ी आसानी से आपको सक्सेस नहीं मिलती, ऐसा होता है सभी की जिंदगी, सभी, हाँ कुछ ऐसे भी हैं जिनको कुछ नहीं करना पड़ता और बैठे बैठे ही माला माल हो जाते हैं। <laughs> लेकिन हमें उनकी गिनती, हमें हमें किसी को नहीं देखना। हमें जो लाइफ पर्पस मिला है, हमें जो पाथ मिला है, हमें उस पर चलना है। हमें अपनी जर्नी को देखना है, ना कि किसी और को, ना ही किसी के साथ में खुद को कंपेयर करना है, राइट? हम यूनिक हैं, हमें ये कहना है, दैट्स इट। तो यहाँ पर ज़रूरी क्या है, यहाँ पर ज़रूरी ये है कि सबसे पहले अपने अंदर बैलेंस लेकर आओ। आपके बॉडी में सेवन चक्रास होते हैं, आपको पता है? पता होना चाहिए। अगर नहीं पता है तो जाओ गूगल पर पढ़ो कि आपकी बॉडी में सेवन चक्रास हैं, कौन कौन से चक्रास होते हैं और उनके मंत्रास क्या हैं और उन पर मेडिटेशन कैसे करते हैं। गो एंड मेडिटेट, ठीक है। उन पर मेडिटेशन करोगे तो आप अपने अंदर की एनर्जीज को बैलेंस में लेकर आ पाओगे, और जब आप बैलेंस में लेकर आओ आ पाओगे उस वक्त आपके अंदर वो स्ट्रेंथ आएगी जब आप एक्शन ले सकें और कुछ अच्छा कर सकें, कुछ बेहतर कर सकें। ड्रीम्स देखना अच्छी बात है, लेकिन बैठे बैठे कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। और देख लेते हैं यहाँ पर आपके लिए क्या आता है। देखते हैं mother universe आपको क्या बताना चाहती हैं। ओके, यहाँ पर दो कार्ड्स हैं और दोनों गिर गए हैं नीचे। <laughs> वेट, हाँ, ओके, सो आपके ये दो कार्ड्स नीचे, यहाँ पर पहला है डेथ और यहाँ पर है दूसरा डेविल। किसी भी तरीके के टॉक्सिक रिलेशनशिप में है, आ, किसी भी कनेक्शन में है, ठीक है। आ, अगर किसी से काफ़ी ज़्यादा लगाव है और उसकी वजह से आपकी एनर्जी लो रहती है या उसके ख्यालों में आप खोए रहते हैं, या फिर कोई फ्रेंड ऐसा है या आपके रिलेटिव्स ऐसे हैं। जस्ट अ मिनट गाइस, ये कैमरा मैं ठीक कर लूँ, थोड़ा अजीब सा लग रहा है। ओके गाइज, अभी ठीक है। और थोड़ा आवाज़ अगर पीछे से आता है ना तो प्लीज़ उसको इग्नोर करना, क्योंकि यहाँ ना मेरे घर के पास में काम चलता ही रहता है हमेशा, आवाज़ें आती हैं। तो यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि कोई भी ऐसा कनेक्शन है, हो सकता है अभी अभी किसी की लाइफ में कुछ ऐसे लोग आए हों जो काफ़ी टॉक्सिक हों, ठीक है, या फिर लंबे समय से आप किसी के लिए राह देख रहे हैं, उधर से कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा, टॉक्सिक हो गया है कनेक्शन, ठीक है, या फिर आपके फ्रेंड्स ऐसे हैं या फिर आपके फैमिली मेम्बर्स ऐसे हैं, आपसे बोला गया है कि इस तरीके के लोगों से कॉर्ड कटिंग कर लो, ठीक है, और जो भी आपके ड्रीम्स हैं उनको फॉलो करो, उनके बारे में कम सोचो, कोई क्या कह रहा है क्या नहीं कह रहा है, क्या बोलेगा क्या नहीं बोलेगा। मुझे यहाँ पर ऐसा लग रहा है जैसे कि यहाँ पर ये जो card bottom of the deck आया है और द लवर्स, तो हो सकता है आप किसी ऐसे कनेक्शन में हैं जिसमें फंसे हुए हैं, काफ़ी ज़्यादा लगाव है, उस कनेक्शन से बाहर नहीं आ पा रहे, लेकिन वो इतना टॉक्सिक हो, हो चुका है कि आपको कुछ करने भी नहीं दे रहा, ठीक है। तब भी आपसे मैं वही कहूँगी कि चाहे वो twinflame कनेक्शन हो या soulmate कनेक्शन हो, कोई भी कनेक्शन हो, चाहे आपको कितना ही प्यार क्यों ना हो, लेकिन प्यार करने का मतलब ये नहीं होता कि आप अपनी ज़िंदगी को रोक कर बैठ जाएं, ठीक है। अगर उस तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा, अगर कोई आपको हर्ट कर रहा है, तो बेटर होगा कि सरेंडर कर दिया जाए और अपनी लाइफ पर फोकस किया जाए, ठीक है। वो जैसा करेगा उसके कर्मों का फल उसको मिलेगा, आप जैसा करोगे आपके कर्मों का फल आपको मिलेगा। आप खुद के लिए अभी कर्म करो, ठीक है, और देखो कि आगे क्या होता है। और अगर कोई और ऐसा है जिसकी वजह से, जिसके एक्शन से आपको रिएक्शन हो रहा है, तो भाई इस कमी को खुद के अंदर से दूर करो, क्योंकि वो अगर कुछ कर रहा है तो उसकी गलती नहीं है, हम अगर फील कर रहे हैं तो हमारी गलती है। और इसीलिए मैंने आपको कहा कि अपने सेवन चक्रास पर काम करो, ठीक है। जब आप अपने सेवन चक्रास पर काम करते हो तो लोगों की बातें, लोगों के एक्शंस आपको ट्रिगर नहीं करते, और जब आप ट्रिगर होना बंद हो जाते हो ना, तो सक्सेस आपके हाथों में आ जाती है, ठीक है। ये मैं बता दूं, क्योंकि कुछ तो ज़रूर है यहाँ पर, यहाँ पर कुछ तो ज़रूर है। हो सकता है कई लोग यहाँ पर ऐसे हैं, जैसे कि मैंने कहा कि हो सकता है आपका डिवोर्स हुआ हो, बाद में आप किसी से मिले हो, आपको लगा हो कि ये आपका ट्रू लव है, बट उसने आपको चीट कर दिया, ठीक है, आपके साथ फिजिकल हुआ, देन आपको छोड़ दिया, ऐसा भी हो सकता है। सभी के लिए मैं नहीं कह रही हूँ, ये जनरल रीडिंग है, याद रहे, तो जिनसे रेजोनेट होता है वो ले लें, ठीक है ना। एक कार्ड मैं यहाँ इस पर और निकालूंगी, डेविल पर। हम्म, यस, कंफर्म हो गया है कोई कनेक्शन आपका जिसकी वजह से आप परेशान हैं। आपको पता है इस कनेक्शन की वजह से आप खुद ग्रो नहीं कर पा रहे, ग्रोथ नहीं हो रही आपकी, ठीक है, गलत है ये। अगर किसी से प्यार भी करते हो तो प्यार का मतलब ये नहीं है कि खुद की ग्रोथ को रोक लो। अरे आप, आप तो आगे बढ़ो ना, आपके अपने लाइफ पर्पस हैं। और वैसे भी आप इस दुनिया में अकेले आए थे, अकेले ही जाओगे। हाँ, किसी का सहारा क्यों चाहिए आपको? अगर कोई आपके पास आता है, आपके प्यार को समझता है, अच्छी बात है, नहीं समझता है तो कोई बात नहीं। अगर किसी ने आपको हर्ट किया है, आपको धोखा दिया है, ठीक है, मैनिपुलेट किया है, तो वो अपने कर्मों का, भाई कर्म फल सभी को मिलता है, मैं बस ये मानती हूँ, दैट्स इट. और वही आपको मानना चाहिए, वही हम सबको मानना चाहिए, हमें जस्टिस तभी मिलता है, ठीक है ना। और देख लेते हैं यहाँ पर क्या आता है आपके लिए बाबा की तरफ से। बाबा आपसे क्या कहना चाहते हैं कि आपको क्या करने की ज़रूरत है जिससे आपके ड्रीम्स पूरे हों। मैंने तो आपको अच्छे से गाइडेंस दिया है, और भी कार्ड्स हैं अभी और भी देखेंगे हम, ठीक है। तो यहाँ से देखते हैं, repetition in life, you are same as me. तो हो सकता है आप बाबा से कहते हो कि भाई आ, बाबा आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जो भी आता है मुझे तकलीफ़ देकर चला जाता है। यहाँ पर है बी द लाइट, आप एक हीलर हो, आपको हीलर बनने की ज़रूरत है। और एक जो हीलर होता है ना उसको इस तरीके के अनुभव मिलते रहते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। तो यहाँ पर बाबा आपको बोल रहे हैं कि आप बिल्कुल वैसे ही हो जैसे बाबा हैं। अगर तकलीफ़ आपको होती है तो तकलीफ़ उतनी ही बाबा को भी होती है, लेकिन जो लेसन आपको दिया जा रहा है अगर आप वो लेसन नहीं लेते हो तो इन चीज़ों का रिपीटेशन होता रहेगा। जैसे कि आप समझो, जैसे एक, एक बच्चा स्कूल में पढ़ता है, किसी भी क्लास में पढ़ता है, अगर उसका एग्ज़ाम वो क्लियर नहीं कर पाया तो उसी क्लास में रह जाता है, है ना, जब तक कि वो उसको अच्छे से नहीं समझ जाएगा, ठीक है, एग्ज़ाम को क्लियर नहीं कर पाएगा तब तक उसको नेक्स्ट क्लास में उसको uh, अगली कक्षा में नहीं भेजा जाता है, है ना। बिल्कुल वैसे ही है। तो जिस तरीके से हमें ये लेसन दिए जाते हैं लाइफ में, सपोज आपकी चॉइस ऐसी हमेशा रही है, आपने ऐसे ही लोगों को अट्रैक्ट किया और चूज़ किया जिन्होंने आपको यूज़ किया और फिर आपको छोड़ दिया। तो अगर ये चीज़ आपके साथ लगातार चलती आ रही है, आप पहली बार में नहीं समझे, जैसे पहली बार आपका ब्रेकअप हुआ, आपने वो चीज़ नहीं समझी, फिर आपने वही गलती करी, तो फिर से वही होगा, क्योंकि बाबा आपको समझाना चाहते हैं कि आपको लोगों को कैसे चुनना है। कहीं ना कहीं मुझे ऐसे लगता है कि आप इतने ज़्यादा इमोशनल हैं कि अपना पूरा 200% सामने वाले को दे देते हैं, सामने वाला भले ही आपको पूछे भी नहीं। आपको ये लगता है कि ट्रू लव है तो ज़रूर हम जीत जाएंगे, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि भाई जो गलतियाँ आपने करी हैं उनको बार बार करना बंद करो, और जिस दिन ये गलतियाँ करना बंद कर दोगे उसी दिन से ये रिपीटेशन भी आपका होना बंद हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ें बार बार नहीं होंगी। और ये रिलेशनशिप को लेकर भी हो सकता है, आपके फ्रेंड्स को लेकर भी हो सकता है, फैमिली को लेकर भी हो सकता है, ठीक है। आपके करियर में भी हो सकता है कि आप इसी तरीके के जॉब करते हो जहाँ पर आपको सुख और शांति नहीं मिलती, तो आपको कहीं ना कहीं थोड़ा बोल्ड होने की ज़रूरत है। अपने लिए एक्शन लो, अपने लिए खड़े हो, ठीक है। स्टैंड लेना सीखो, exchange energy to create abundance. ऐसा भी हो सकता है जो हमारे व्यूअर्स हैं उनको किसी तरीके की ऐसी एनर्जी मिली हुई है जिससे वो लोगों को गाइड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे उनको पाम रीडिंग आती हो या फिर उनको ड्रीम्स आते हों, इंट्यूशन इतनी अच्छी हो जिससे कि लोगों की की हेल्प कर सकते हैं, और कहीं ना कहीं वो इस एनर्जी का यूज़ नहीं कर रहे हैं, क्योंकि उनको ये लगता है कि अगर वो इस एनर्जी का यूज़ करते हैं, लोगों को बताते हैं कि उनके पास में ऐसी शक्तियाँ हैं, ऐसे गिफ्ट्स उनको मिले हुए हैं, तो लोग उनका मजाक उड़ाएंगे। लेकिन यूनिवर्स यही चाहती है कि आप इस इस सब के बारे में ना सोचकर आपको जो गिफ्ट्स मिले हैं ना, उनका प्रयोग करो दूसरों को भला करने के लिए। अगर आप दूसरों का भला नहीं कर पाओगे, इस तरीके से आगे नहीं बढ़ोगे, तो फिर ये चीज़ें आपकी लाइफ में होती रहेंगी, आपको तकलीफ़ें मिलती रहेंगी, क्योंकि आप आए ही किसी मकसद से हो इस दुनिया में। और यहाँ पर देखिए स्नेक का जो कार्ड है ये बताता है कि जो भी पुरानी चीज़ें हैं उनको भूल जाइए और आगे बढ़िए। और एक बात मैं आपको बता दूं कि पुरानी चीज़ों को भूलने से मेरा मतलब ये नहीं होता कि आप ज़बरदस्ती उनको भूलो, खुद पर प्रेशर डालो, ऐसा नहीं है। आप जब वो सब कुछ करते हो ना जो आपको बताया जा रहा है, जैसे आपका जो भी पैशन है उसको फॉलो करते हो, जो भी आपको अच्छा लगे वो करते हो, तो धीरे धीरे खुद जो तकलीफ़ें आपकी दूर होने लग जाती हैं, आप हील करने लग जाते हो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आ, मुझे पता है तकलीफ़ होती है, ऐसा नहीं है कि मैं समझ नहीं रही। भाई आ, मैंने पहले भी कई बार वीडियोस में कहा है कि सभी की लाइफ परफेक्ट नहीं होती, मेरी भी नहीं है भाई, मैंने भी बहुत कुछ झेला है, अभी भी झेल लेती हूँ। <laughs> मैं कोई भगवान नहीं हूँ, आप ही लोगों के जैसी हूँ। लेकिन और मुझे पता भी है कि आगे बढ़ने में बड़ी दिक्कत होती है, लेकिन भाई ये क्या कर सकते हैं, है ना। या तो रोते रहो या फिर हंस कर वो एक्सेप्ट करो जो ऊपर वाले ने आपको दिया है, क्योंकि कुछ सोच समझ कर ही दिया होगा, है ना। तो बस यही है। और वही है, मैंने कहा ना कि मैं कर्मा पर बहुत बिलीव करती हूँ, तो जिन लोगों ने मुझे हर्ट किया या जो लोग आपको हर्ट करते हैं, यकीन मानिए गाइस, कर्म फल सबको मिलता है, कोई कहीं नहीं जाता। स्वर्ग और नर्क दोनों यहीं पर हैं और हमारे सामने ही हमें देखने को मिल जाता है। सो बेफिक्र रहो, ठीक है। और देखते हैं यहाँ पर क्या आता है आपके लिए। आइसोलेशन, हम्म, यही है भाई, यही है, आपको हीलिंग की ज़रूरत है। यस, एक्चुअली आपको ना, आप एक्चुअली देते बहुत हो लोगों को इस rebirth, yes yes, okay, see transformation हुआ है, कोई बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है आपका रिसेंटली। फ्रेंडलीनेस का कार्ड है यहाँ पर। हो सकता है जिनके साथ में आप डील कर रहे थे कुछ सच्चाइयाँ उनके सामने आई, मतलब एक तरीके से मैं कहूँगी सच्चाइयाँ वच्चाइयाँ कुछ नहीं, वो तो सब वही चलता ही है सभी लोगों के बीच में। मैं कहूँगी साइकिल कंप्लीट हुआ, ठीक है, एक सेंटेंस हो गया, साइकिल कंप्लीट हुआ। और कंप्लीट होने के बाद में भाई तकलीफ तो हुई है आपको, है ना, तकलीफ को मुझे दिखाई दे रही है, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पर रीबर्थ का कार्ड है जो कि बताता है, अगर आप देखोगे यहाँ पर मुझे स्ट्रेंथ का कार्ड लगता है ये देखकर, जैसे स्ट्रेंथ का होता है ना, इसी इसी तरीके का होता है, वो एनर्जी मुझे यहाँ पर मिलती है। अब मुझे कोई ये मत बोलना कि ये कार्ड इसका है, आप इसका मत बोलो। मैं यहाँ पर जब कार्ड्स रीड करती हूँ तो अपने इंट्यूशन से रीड करती हूँ, अपनी एनर्जी से रीड करती हूँ। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि किताबों में क्या लिखा है, और किसी भी रीडर को आ, मैं मुझे नहीं लगता कि कोई भी रीडर ऐसा करता होगा।
और एक अच्छा रीडर नहीं करता है, ठीक है, क्योंकि लोग मुझे बोलने लग जाते हैं अरे ये कार्ड इसका है, आपने इसका बोल दिया, अरे इसका बोल दिया, उसका बोल दिया, क्या मैं अपनी इंट्यूशन से पढ़ूंगी ना, किताबों के आधार पर ठीक है सीख लिया, लेकिन कार्ड्स आपको हमेशा अपनी इंट्यूशन से ही पढ़ने होते हैं। जब आप कार्ड रीडिंग सीखते हो तब भी आपको ये सिखाया जाता है कि हर एक कार्ड को लेकर बैठो और उसको फील करो, उसकी एनर्जी को, और जो आपको समझ आए ना उस आधार पर उसको यूज़ करो किसी के भी भविष्य को बताने के लिए, ठीक है। सो वही है। तो यहाँ पर आपको कहा जा रहा है कि जितना हो सके खुद पर फोकस करो, मुश्किल है लेकिन नामुमकिन नहीं है, कर पाओगे, ठीक है। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी में एक्चुअली आपको आना है। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स कैसी होती है? क्वीन ऑफ वॉन्ड्स ऐसी होती है कि उसको कोई परवाह नहीं होती कि सामने वाले का क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, वो अपने में मगन है, ठीक है, अपनी खुशियों को देखती है, खुद पर ध्यान देती है। तो आपको उसी एनर्जी में आना है, ठीक है ना। अगर आप इस एनर्जी में आते हो आपको बहुत रिलीफ मिलेगा। जिन लोगों ने आपको हर्ट किया है, जिन लोगों ने आपको चीट किया है, मैं फिर से कहूँगी यकीन मानिए कर्म फल सबको मिलता है गाइस, क्योंकि मुझे पता है यहाँ पर जो जिन लोगों ने भी ये ग्रुप चूज़ किया है ना, उनको जस्टिस चाहिए, I am sure. तो मैं उनको वही कह रही हूँ और आपको भी यही अफर्म करना है हर दिन। आपको यूनिवर्स को ये नहीं बोलना कि किसी का अच्छा हो या बुरा हो, क्योंकि हम नहीं बोल सकते, हम सभी उन्हीं के बच्चे हैं, है ना। हम किसी के लिए अच्छा बुरा नहीं बोल सकते, ये गलत है। लेकिन हम क्या बोल सकते हैं कि हमें जस्टिस चाहिए, mother universe हमें जस्टिस दे दो बस, ठीक है। वॉकिंग अवे, आपने कहीं ना कहीं खुद छोड़ा है किसी कनेक्शन को, या कोई जॉब हो सकता है, या आपकी हो सकता है फैमिली को आपने छोड़ा हो, आपके कुछ फ्रेंड्स को आपने छोड़ा हो, कुछ भी हो सकता है, या किसी और ने कुछ ऐसा किया है जिसको लेकर आपको लग रहा था कि आप काफ़ी ज़्यादा प्यार करते हैं, आपको काफ़ी ज़्यादा लगाव है, लेकिन सामने वाला कहीं ना कहीं आप पर फोकस ही नहीं करता, या अपनी ही दुनिया में मगन है, आप पर ध्यान ही नहीं देता, ऑल टाइड अप, कहीं ना कहीं बहुत ही टॉक्सिक से एनर्जी थी। और बहुत अच्छा किया आपने मूव ऑन किया। हाँ तकलीफ़ हो रही होगी जानती हूँ, लेकिन कोई बात नहीं, आप आगे बढ़ते रहिए और जो आपका है ना वो आपको मिल जाएगा। आपने जिनसे मूव ऑन किया है या जिन्होंने आपको छोड़ा है, अगर वो आपके हैं, अगर mother universe जस्टिस करना चाहेगी वो आपके पास वापस आ जाएंगे, ठीक है। Don't worry, आप सही थे ना, आपने हंड्रेड परसेंट दिया ना, आप सच्चे रहे ना, that's it. Forgiveness, yes, माफ़ कर दो, ठीक है, माफ़ कर दो, किसी को पकड़ कर मत बैठो। ये कहीं ना कहीं आपके लिए हुआ था, ये जो भी अभी तक आप आपके साथ में हुआ है, जैसे कुछ ड्रीम्स हो सकता है आपके पहले भी पूरे ना हुए हों, तो यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि ये सब कुछ इसलिए हुआ क्योंकि आपका एनलाइटमेंट होना था, आप आपकी अवेकनिंग होनी थी, ठीक है। आपको पता लगना था कि आप इस दुनिया में क्यों आए हो, आपका सोल पर्पस क्या है। रिजेक्शन, हम्म, होता रहता होगा ये आपके साथ, लेकिन अब नहीं होगा, ठीक है, अब नहीं होगा। यहाँ पर देखो आपको बताया जा रहा है ग्रैटिट्यूड, ग्रैटिट्यूड जर्नल करके एक मैनिफेस्टेशन टेक्निक होती है, वो आपको ट्राई करना है, ठीक है। अभी मैं आपको बता रही हूँ, मेरे ही चैनल पर वीडियो पड़ा हुआ है जहाँ पर तीन टेक्निक्स मैंने शेयर करी हैं, उसमें ग्रैटिट्यूड जर्नल भी है, तो आप जाकर आज से वही करना शुरू करो। यकीन मानो जो भी ड्रीम्स हैं आपके पूरे हो जाएंगे। इतना बढ़िया बढ़िया सा गाइडेंस आपको मिल रहा है, Angels पूरी तरीके से आपको हेल्प कर रहे हैं, तो आपको अब वो करना चाहिए जो वो आपको करने के लिए बोल रहे हैं, ठीक है। अपने हार्ट चक्रा पर काम कर लो, ठीक है। सेवन चक्रा की मैंने जो बात करी थी ना, तो सेवन चक्रा पर अगर काम नहीं करते हो तो अपने हार्ट चक्रा पर कम से कम काम कर लो, इतना कर लो बस आपके सारे ड्रीम्स पूरे हो जाएंगे। लिख के ले लो, सच्ची सच्ची मुच्ची। <laughs> नहीं करोगे तो बात अलग है, है ना। अगर मेरी बात मानते हो तो ये हो जाएगा। अब यहाँ से ना ये एंजल की तरफ से आंसर्स हैं आपके लिए, तो आप कोई सवाल चाहो तो वो भी पूछ सकते हो, यस एंड नो में भी इसमें जवाब आता है और अलग से भी गाइडेंस आता है, ठीक है। तो आपके मन में जो भी सवाल हो पूछिएगा और देखते हैं Angels आपको क्या बताते हैं। Okay, look for a sign within the next few weeks. तो जो भी आपकी Wish है ना वो नेक्स्ट फ्यू वीक्स में पूरी होने वाली है। कुछ साइंस आपको मिलेंगे, उनको आपको देखना है। हो सकता है किसी तरीके की क्लैरिटी चाहिए हो तो वो आपको मिल जाएगी। और कुछ ऐसा होगा गाइस कि सब कुछ आपके हाथों में आ जाएगा। हो सकता है अभी तक सिचुएशन ऐसी रही हो जब आप दूसरों पर डिपेंड रहते थे कि कोई हाँ कह दे या कोई ना कह दे, लेकिन अब चीज़ें ऐसी होंगी कि सब कुछ आपके हाथों में आएगा और उस वक्त आप पर यह बनेगा कि आप हाँ बोलो या ना बोलो, it's up to you. Okay, अब देखो देखो Angels कि, किस तरीके से आपको हेल्प कर रहे हैं। आपके जो आंसू हैं ना, आपकी जो तकलीफ़ें हैं वो कहीं नहीं जाती, बेकार नहीं जाती, ठीक है। आपको जो चाहिए वो आपको मिलेगा ज़रूर, बस आपको ये करना है। सो गाइज ये थी आपकी रीडिंग, I hope आपको पसंद आई हो। लंबी सी हो गई है बट मुझे गाइडेंस देना था तो करना पड़ा। अगर पसंद आई है रीडिंग तो लाइक करें, रेजोनेट करी हो मुझे बताना ना भूलें, चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। बन जाए इस फैमिली का हिस्सा <laughs> और रहे हमेशा हमारे साथ। <laughs> तो फिर से आऊँगी मैं एक नया वीडियो लेकर आप लोगों के लिए। Till then take care, bye bye. Hello guys, तो जिन्होंने ये वाला ग्रुप सिलेक्ट किया है, ग्रुप नंबर टू, जहाँ पर इनिशियल्स आते हैं B D F H K M O Q S U W Y Z. तो चलिए देखते हैं आपके लिए क्या कुछ है यहाँ पर। आपके जो ड्रीम्स हैं पूरे होंगे, कब होंगे और कैसे होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ना पहले मैं आपकी थोड़ी सी एनर्जी चेक करूँगी कि कैसी क्या चल रही है, आपको बताऊँगी, आप देखना कि आपसे वो रेजोनेट हो रहा है या फिर नहीं। अगर वो एनर्जी आपसे रेजोनेट हो जाती है तो आप रीडिंग आगे भी देख लेना पूरी, है ना, और अगर नहीं होता है तो जाने देना, फिर तो टाइम वेस्ट होगा। मैं अगली बार फिर इसी टॉपिक पर रीडिंग डाल दूंगी और हो सकता है वो आपसे रेजोनेट कर जाए। ओके, तो चलिए देखते हैं।
ओके, पेज ऑफ पेंटिकल्स। तो ग्रुप नंबर वन के लोग यहाँ पर भी आ गए हैं क्या रीडिंग देखने? ओके, यहाँ पर है पेज ऑफ वॉन्ड्स, पेजेस आ रहे हैं। Nine of pentacles, the emperor. छोटे छोटे सपने हैं बट कई सारे हैं। <laughs> मैं यहाँ पर बोल रही थी कि आपकी Wish पूरी होगी या फिर नहीं, और यहाँ पर है विशेस, यानी कि काफ़ी सारे ड्रीम्स हैं जो आप चाहते हैं कि धीरे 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 करके आपके पूरे हो जाएं। मुझे यहाँ पर लग रहा है कि फिफ्टी परसेंट लोग तो शायद ऐसे हैं जिनकी एज काफ़ी कम है, स्कूल में होंगे या कॉलेज में होंगे I think. Nine of swords, okay, seven of swords, three of cups. अपने दोस्त ही जब धोखा दे देना तो बड़ा बुरा लगता है, है ना? आपको डीमोटिवेट करें, आपके बारे में गलत बोलें, लोगों तक कुछ और बातें पहुंचाएं, आप, आपके सामने कुछ और कहें, है ना? और कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि हम भी ऐसा कर देते हैं, हमें पता नहीं होता और थोड़ी सी इमेच्योर एनर्जी होती है, एज भी कम होती है, बचपने में कर जाते हैं कुछ ऐसा जो नहीं करना चाहिए और बाद में पछतावा होता है कि अरे हमने ये क्या कर दिया, है ना? इधर की बात उधर कर देना, उधर से इधर कर देना, चीज़ें छुपाना और बाद में फिर पछताना कि अरे ये करने से ऐसा हो गया, ऐसा आउटकम आएगा ये तो नहीं सोचा था, है ना? होता है, होता है, होती हैं ये चीज़ें। टू ऑफ पेंटिकल्स, मुझे एक कार्ड और चाहिए। Six of swords, three of swords. दिल दुख गया है कि दुखा दिया है, पहले ये बताओ। <laughs> हम्म, ओके। तो कुछ लोगों के लिए, कुछ लोगों के लिए तो लग रहा है कि आपका खुद का दिल दुखा है और कुछ लोगों के लिए लग रहा है कि खुद आपने ही दुखा दिया है। ओके, यहाँ पर अगर आप लोगों की एज अगर पच्चीस ले लेते हैं, ट्वेंटी फाइव, इस एज में अगर आप आते हो, I feel आपको हर्ट किया गया है, और अगर इससे ज़्यादा के एज के हो आप, ठीक है, थर्टी एबव हो या थर्टी या थर्टी एबव हो, तो I feel कि कुछ तो किया है आपने, किसी को हर्ट किया है, क्योंकि यहाँ पर एम्परर का कार्ड है विद थ्री ऑफ सोर्ड्स, तो है तो ज़रूर कुछ। और सिर्फ आपने अपनी ज़िद में ये काम कर दिया है और शायद अब आपको ये लग रहा है कि आपने ये क्या कर दिया, रिग्रेट वाली एनर्जी, अब आपको चैन नहीं आ रहा। तो जब करा था तब नहीं सोच पाए थे आप। अब आप बोलोगे कि ऐसे आप, आप ऐसे क्यों बोल रहे हो, मैं ऐसे ही बोल देती हूँ गाइस, बुरा लगा हो तो माफ़ करें, क्षमा करें, लेकिन भाई ऐसी ही हूँ मैं। <laughs> मेरे, मेरे मुंह पर वही है जो मेरे मन में है। अगर ऐसा किया है तो अच्छा, कर्म फल में काफ़ी ज़्यादा मानते हैं। ये ग्रुप वन में मैं बोल रही थी कर्म फल, कर्म फल, और यहाँ पर मुझे ऐसे लग रहा है जो हमारे व्यूअर्स हैं वो शायद कहीं ना कहीं कर्म फल में बहुत ज़्यादा मानते हैं और कहीं ना कहीं वो चीज़ खटक रही है मन में कि अगर मैंने कुछ ऐसा किया है तो मेरे साथ भी ना हो जाए। और अगर आपके साथ किसी ने ऐसा किया है तो आप जस्टिस चाहते हो और आपको ये लग रहा है कि पता नहीं जस्टिस मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, मिलता भी है या फिर नहीं मिलता है। एनर्जी हाई होती है, लो होती है, हाई होती है, लो होती है। कभी लगता है कि कर्मा ज़रूर मिलेगा, जो दिन पहले हुआ करते थे, जिस तरीके से आप पहले खुश रहा करते थे वैसे ही फिर से दिन आएंगे, और फिर लगता है कि नहीं होगा, नहीं हो पाएगा। जो भी मिलता है वो हर्ट करके जाता है, धोखा देकर जाता है। कैसे ड्रीम्स पूरे होंगे जब हम इतनी लो एनर्जी में रहते हैं। मैनिफेस्टेशन के बारे में काफ़ी कुछ आपने सुना होगा, जाना होगा, और वहाँ पर ये भी देखा होगा कि आपको बताया जाता है कि अगर आप हाई एनर्जी में रहते हो तो ही आपके ड्रीम्स पूरे होते हैं, लॉ ऑफ अट्रैक्शन तभी वर्क करता है। लेकिन हाई एनर्जी कहाँ से लेकर आई जाए जबकि साथ वाले ऐसे हैं। हम्म, अच्छा, काफ़ी स्टबर्न है मुझे लगता है, अर्थ एनर्जी यहाँ पर है, है यहाँ पर वाटर एनर्जी भी है, फायर भी है, सब है, लेकिन अ, मुझे लगता है कि थोड़े से हठी से हैं आप। स्टूडेंट हैं अगर आप, तो मैं आपको बता दूं कि इतनी टेंशन लेने की, इतना ज़्यादा ओवरथिंक करने की ज़रूरत नहीं है। अगर कर रहे हो तो बहुत गलत बात है बच्चे, बाबू, ये टाइम नहीं होता इतनी टेंशन लेने का, ठीक है। आपको हंसते खेलते रहना चाहिए। Two of pentacles, enjoy your life, ठीक है। वैसे भी पूरी ज़िंदगी पड़ी है। जो, जो यहाँ पर आप लोगों से बड़े हैं ना, ये वीडियो देख रहे हैं, अ, उनसे पूछो क्या होती है लाइफ। अभी कुछ नहीं है, अभी आपको पढ़ना लिखना है और करियर आपका बनाना है, ठीक है। और सारी चीज़ों के बारे में कम सोचा करो। किसी ने आपको धोखा दे दिया, किसी ने आपसे बात नहीं करी, I know emotions होते हैं, फीलिंग्स हैं, हर्ट होते हैं आप, अच्छी बात है, लेकिन uh, मुझे लगता नहीं कि उस तरफ आपको फोकस करना चाहिए, ठीक है। अभी आप अगर अपने ड्रीम्स को लेकर इतना ज़्यादा सोचते हो तो आपको ड्रीम्स ही पूरे करने चाहिए। ड्रीम्स अगर uh, आपके पर्सनल लाइफ से जुड़ा हुआ है तो मैं बता दूं कि बेहतर होगा पहले अपना करियर बनाओ। मुझे पता है कि मैं जो बोल रही हूँ यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों को ये लगेगा कि आप क्यों शिक्षा दे रही हैं, है ना, आप कौन होती हैं शिक्षा देने वाली। तो मैं होती हूँ, आप अपना, अपनी दी समझ लो। <laughs> हो सकता है आपको बुरा लगे, लेकिन मुझे ऐसे लगता है कि आप लोग अभी छोटे हो, बच्चे हो, और अगर यहाँ पर आए हो, इस फैमिली में आए हो, तो मेरा हक बनता है कि मैं आप लोगों को समझाऊं, ठीक है, मेरा हक है।
कर्तव्य और हक दोनों। <laughs> तो गुस्सा आ रहा होगा लेकिन कोई बात नहीं। देखो मैं क्यों कह रही हूँ, क्योंकि देखो अगर, अगर आप थर्टी बिलो हो तो थर्टी नहीं, मैं तो ट्वेंटी बिलो ले, ले लूँगी क्योंकि काफ़ी इमेच्योर एनर्जी है। अगर आप इस एनर्जी में हो तो मुझे नहीं लगता कि आपको इस तरह फोकस करना चाहिए, ठीक है, कि कोई क्या फील कर रहा है हमारे लिए, प्यार करता है नहीं करता है, ये सारी चीज़ों पर फोकस मत करो क्योंकि फ्यूचर आपका बहुत अच्छा है। अभी अपने करियर पर फोकस करो, अपनी स्टडी स्टडीज़ पर फोकस करो, ठीक है, इन सारी चीज़ों पर करो और सारी चीज़ों पर नहीं करो। भाग्य आपका बहुत अच्छा है लेकिन उसको बिगाड़ो मत। और अगर आप थर्टी अबव हो तो मैं आपको बताऊंगी कि देखो ड्रीम्स आपके पूरे होंगे लेकिन आपको थोड़ा अलर्ट रहने की ज़रूरत है। कुछ इस तरीके के लोग हैं आपके आसपास जो बनते तो आपके फ्रेंड्स हैं लेकिन आपके फ्रेंड्स हैं नहीं, ठीक है, ये मैं बता दूं। कहीं ना कहीं आपकी तकलीफ़ों का कारण ही वही है जिनको आप बहुत अपना मानते हो, जिनसे आप सारी बातें शेयर करते हो, जिनको आप अपने पास रखते हो, कहीं ना कहीं वही नहीं चाहते हैं कि आप आगे बढ़ें। अब मैं जो बोल रही हूँ ना, हो सकता है उसकी वजह से आपको ये लगे कि अरे ऐसा कुछ नहीं है, ये क्या जाने। देखो जो कार्ड्स आते हैं, जो एनर्जीज आती है, मैं वो बताती हूँ। मैं बस आपसे ये कहूँगी, ये नहीं कहूँगी कि आप किसी को छोड़ दो या किसी की इंक्वायरी करने लग जाओ। आपसे बस इतना कहूँगी कि अलर्ट रहने की ज़रूरत है। I feel कि रिसेंटली कोई आपको मिला भी है जिसको लेकर आप बहुत ज़्यादा खुश हैं, अलर्ट रहें प्लीज़, ठीक है। इससे आगे मैं कुछ नहीं बोलूँगी। और देख लेते हैं, ड्रीम्स देखिए आपके पूरे होंगे लेकिन ब्लॉकेजेस कई सारे हैं और उनको आपने ही हटाना है। एक तो अपना ये ज़िद्दी बनाना ये कम करो खुद के अंदर से, और थोड़ा आँख वाँख घुमाकर देखा करो कि कौन कैसा है कैसा नहीं। आप आंख बंद करके कहीं ना कहीं, मतलब आपके साथ में ये है कि पहले तो आप ट्रस्ट करते नहीं हैं और करते हैं तो फिर ऐसे करते हैं कि फिर आप देखना ही नहीं चाहते कि कौन कैसा है क्या कर रहा है। लोग इस तरीके से भरोसा जीत करना अपने काम बना लेते हैं, ऐसे लोग हैं, ठीक है। अब पता नहीं मुझे ऐसी एनर्जी आ रही है, क्यों आ रही है, I don't know. जिन लोगों ने ये ग्रुप सिलेक्ट किया है प्लीज़ अलर्ट रहें। मैं आपको बताना चाहूँगी यहाँ पर द वर्ल्ड का कार्ड है with the hermit. See justice, justice आप करते हैं लेकिन हुआ ज़रूर है कुछ यहाँ पर। देखो ये कार्ड या तो इसलिए है कि आपको जस्टिस मिलेगा, लेकिन मुझे ऐसे लगता है कि कुछ है आ, कोई क्लैरिफिकेशन मिलेगा गाइस, और हो सकता है इस क्लैरिफिकेशन के बाद में चीज़ें कुछ ऐसी हों जिससे आप हर्मिट मोड में जाओ। आपको सेल्फ रियलाइजेशन की ज़रूरत है। कहीं ना कहीं आप दुनियादारी में इतने खोए हुए हो, आपको ये पता ही नहीं है कि आपको चाहिए क्या। ड्रीम्स आपके सिर्फ तब पूरे होंगे जब आपको ये पता होगा कि आप खुद क्या हो। जब आपको यही नहीं पता कि आप खुद क्या हो, आपको एक्चुअली चाहिए क्या, तो कैसे आपके ड्रीम्स पूरे हो पाएंगे, ठीक है। ये मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। मेडिटेशन वगैरह अगर नहीं करते हो तो करने लग जाओ, करते हो तो अच्छी बात है, थोड़ा अपना क्राउन चक्रा पर काम करो, ओके।
और अपने हार्ट चक्रा पर काम करो। I feel कि आपने अपनी लाइफ में जो भी आज तक फैसले लिए हैं वो इस आधार पर लिए हैं कि घर वाले क्या चाहते हैं, सोसाइटी क्या चाहती है, आसपास के लोग क्या चाहते हैं, और उसकी वजह से आप खुद को तो देख ही नहीं पाते। मैंने कहा ना शुरुआत में ही मुझे ऐसी एनर्जी लगी, खुद को तो आप देख ही नहीं पाते। आपको लगता है आप कॉम्प्रोमाइज़ करोगे तो उससे सभी लोग खुश रहेंगे, लेकिन मैं बताऊं गाइस कोई खुश नहीं रहता। आप एक विश पूरी करोगे उनकी दूसरी आकर खड़ी हो जाएगी। कौन से वो हैं इनिशियल्स ज़रा देखो। अच्छा इसमें तो मेरा भी है। <laughs> लेकिन पता नहीं, आप लोग बताइएगा मुझे, ठीक है। अच्छा मैं बता देती हूँ क्लियरली यहाँ पर क्या है। देखो, अगर आपने किसी के साथ में अन्याय करा है, अब मुझे नहीं पता कि क्या है, अगर आपने किया है सिर्फ इसलिए क्योंकि आपकी पोजीशन बनी रहे, ठीक है, उस पर आँच नहीं आए। मैं बता दूं कि जिसके साथ भी आपने कुछ ऐसा किया है, भाई जस्टिस सभी को मिलता है, उनको जस्टिस मिलेगा। तो आपको कुछ इस तरीके की क्लैरिटी मिलने वाली है आने वाले टाइम में, जिसमें हो सकता है आपको बहुत ही ज़्यादा हर्ट हो जाए कि आपने ये क्या कर दिया, ठीक है, ऐसा हो सकता है। और लेकिन वो होगा आपके अच्छे के लिए, क्योंकि अगर ये ये सब कुछ नहीं होता तो शायद ये असलियत आपके सामने नहीं आती। किसी तरीके की क्लैरिटी आपको मिलेगी गाइस, मैं पहले ही बता दूं, आने वाले टाइम में। और वो क्लैरिटी मिलने के बाद आप सेल्फ रियलाइजेशन करोगे, हर्मिट मोड में जाओगे, खुद की सोल सर्चिंग करोगे, और उसके बाद जो आपके ड्रीम्स हैं सच में जो आप चाहते हो, आपकी सोल चाहती है, वो आप पूरा कर पाओगे। जो भी आपके ड्रीम्स होंगे उनको आप पूरा कर पाओगे। उससे पहले क्या होगा, ऑब्स्टिकल्स आते रहेंगे, ठीक है। आपकी सोल सर्चिंग बहुत ज़रूरी है, ओके। थंबनेल यही था कि कब और कैसे आपके ड्रीम्स पूरे होंगे, कैसे आपकी विश पूरी होगी, तो वही मैं बता रही हूँ कि ये टाइम आने वाला है और इसके आने के बाद में आपके ड्रीम्स पूरे होंगे, क्योंकि आपको ना कहीं ना कहीं यही नहीं पता कि आपके ड्रीम्स हैं क्या, आपकी सोल चाहती क्या है, ठीक है। अब यहाँ पर कई लोग मुझे ये बोलेंगे कि नहीं हमें तो पता है, तो वो फिर इनके, उनके लिए रीडिंग नहीं होगी, है ना, क्योंकि जो कार्ड्स आ रहे हैं मैं वही बता रही हूँ, आपको पता है मैं स्पष्ट बोल देती हूँ। और अगर आपको किसी ने हर्ट किया है, आपको किसी ने धोखा दिया आपके वर्क प्लेस पर या आपकी पर्सनल लाइफ की बात कर लें, अगर प्रोफेशनल लाइफ जो भी है बात कर लें, तो मैं आपको बता दूं आपको जस्टिस मिलने वाला है, लेकिन आपको हील होने की ज़रूरत है। देखो जस्टिस भी हमें तभी मिलेगा जब हम किसी को फॉरगिव कर देंगे। जब तक ये नहीं करते तब तक हमें जस्टिस भी मिलने मिलता तो है ही, लेकिन टाइम लग जाता है, ठीक है। तो आपसे मैं कहूँगी कि उनको फॉरगिव करें। और ये जो कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जी में अगर आप हैं और थोड़े से ट्रस्ट इश्यूज आपके अंदर हैं, क्योंकि वो बनेंगे ही, थ्री ऑफ सोर्ड्स है तो वो तो बन ही जाते हैं, तो इससे आप बाहर निकल आओ। अगर इससे बाहर नहीं निकलोगे तो आपकी ज़िंदगी थम जाएगी, रुक जाएगी, जो कि बिल्कुल अच्छी बात नहीं है। ड्रीम्स आपके पूरे होंगे लेकिन ब्लॉकेजेस बढ़ बढ़ कर हैं, ठीक है। हैवी एनर्जी है और आपको इस पर काम करना है, ऑलराइट। अब जैसे आपसे रेजोनेट हो आप वैसे ले लेना कि आपने अगर किसी के साथ में गलत किया है तो आप उसके लिए तैयार हो जाओ, ठीक है। और अगर आपके साथ किसी ने कुछ गलत किया है तो फिर आप उसके लिए भी तैयार हो जाओ।
अब जो है सो है, ठीक है। सेवेंथ चक्रा, एक्चुअली आपकी इंट्यूशन काफ़ी अच्छी है और आपको साइंस भी मिले हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आप उसको सुनने, मैंने कहा ना हटी सी एनर्जी है, हठ बहुत है, ज़िद बहुत है। हम्म ओके, तो यहाँ पर एक तो दो तरीके की एनर्जी आ रही है, दोनों मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ, आपको अगर समझ नहीं आए तो वापस से बोल देना मुझे, मैं फिर से वीडियो इसी टॉपिक पर डाल दूँगी। देखो यहाँ पर दो तरीके की एनर्जी है, मैं पहले ही बता दूँ। एक तो उनके लिए है जिन्होंने खुद भाई किसी के साथ कुछ किया है, ज़रूर कुछ किया है। अगर उनकी एनर्जी की मैं बात करूं और ये दोनों कार्ड्स अगर मैं एक्सप्लेन करती हूं तो कार्ड्स कुछ इस तरीके से हैं कि आपको स्टेबिलिटी चाहिए थी आपकी लाइफ में, और इसकी वजह से, उस स्टेबिलिटी की वजह से जो आपको साइंस मिल रहे थे, ठीक है, डिवाइन की तरफ से, वो आपने देखे ही नहीं या आपने इग्नोर कर दिया और आपने वो किया जो आपको सही लगा, जो कि सच में आपके लिए सही नहीं था, ठीक है। इसलिए यहाँ पर जस्टिस आया विद वर्ल्ड, क्योंकि अगर विद वर्ल्ड जस्टिस नहीं आता तो शायद कुछ और ही होता, लेकिन विद वर्ल्ड जस्टिस आया है तो इसका मतलब है कि एक साइकिल चलेगा और वो एंड होगा, और जिसने जो कर्मा किया है उसका फल मिलेगा। अगर आपने कोई कर्मा किया है तो आपको फल मिलेगा, अगर किसी और ने आपके साथ कोई कर्मा किया है गाइस, ठीक है, तो उनको फल मिलेगा। उन्होंने जो कर्मा किया है उसकी वजह ये रही है, उन्होंने बहुत ज़्यादा दिमाग से सोचा, see women holding a coin, उन्होंने प्रैक्टिकली सोचा और आ, उनका जो आ, इस दुनिया में आने का जो पर्पस है वो कहीं ना कहीं स्पिरिचुअलिटी से जुड़ा हुआ है। प्रैक्टिकलिटी को उन्होंने सोचा कि हाँ ठीक है, इस तरीके से हम करते हैं तो हमारा भला हो जाएगा, लेकिन नहीं, गड़बड़ हो गई, ठीक है। कर्मा मिलेगा उनको भी, अगर आपने कुछ किया है तो आपको। यहाँ पर इस तरीके की एनर्जी है। ड्रीम्स की हम बात कर रहे हैं कि आपकी विश पूरी होगी या फिर नहीं, तो मुझे लगता है कि यहाँ पर कई सारे लोगों की तो विश यही है कि उनको जस्टिस मिलेगा या फिर नहीं, तो बिल्कुल आपको जस्टिस, जस्टिस मिलेगा अगर आपके साथ किसी ने गलत किया है तो। और अगर आपने किसी के साथ कुछ गलत किया है तो उसके लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि जस्टिस का कार्ड यहाँ सबसे पहले आ गया, ठीक है। जो भी ड्रीम्स हैं आपके वो पूरे होंगे। अगर इससे हटकर कोई ड्रीम है आपका, ठीक है, तो वो भी पूरा होगा, बेफिक्र रहो, क्योंकि यहाँ पर वर्ल्ड का कार्ड है। लेकिन ये जो हीलिंग है आपकी, ये होनी ज़रूरी है। अगर ये हीलिंग नहीं हुई तो ड्रीम्स आपके पूरे होंगे, लेकिन वक्त लग जाएगा। अब वक्त तो कितना भी हो सकता है ना, दो साल तीन साल, तो ये हीलिंग करनी ज़रूरी है। और हीलिंग के लिए मैं कहूँगी आपसे कि आप फॉरगिव करो, ठीक है। अगर आपके साथ किसी ने गलत किया है तो फॉरगिव करो और आगे बढ़ो। और अगर आपने किसी के साथ में कुछ किया है, देखिए यहाँ पर कई लोग हैं जो मुझसे नाराज़ हो सकते हैं, लेकिन मैं आपको सत्य बता रही हूँ। मैं इसलिए बता रही हूँ ताकि आप सुधार कर सकें, ठीक है। अवेयरनेस ज़रूरी था, ये होना ज़रूरी था। द लवर्स, यस, यहाँ पर है कुछ तो है, मैंने कहा ये पॉसिबिलिटीज़, देखा पॉसिबिलिटीज़ आ गई।
चॉइसेस थी यहाँ पर एंड माइंड, और बहुत ज़्यादा दिमाग से सोचा गया। अब किसी ने अगर आपके साथ ऐसा किया है, जैसे आपके और किसी और के बीच में कंफ्यूज थे और किसी और को चूज़ कर लिया, तो इसका रीज़न ये नहीं है कि आप में कोई कमी है, इसका रीज़न ये है कि उनका एक साइकिल शुरू होना था ताकि वो उनकी अवेकनिंग हो सके, उनको समझ आ सके कि सही क्या है गलत क्या है, ठीक है। उन्होंने वो किया जो उनको सही लगा, जो सब कुछ देखते हुए उन्हें सही लगा, लेकिन वो हो गया है उनसे गलत। जो भी फैसला उन्होंने लिया है गलत हो गया है। और यहाँ पर आपकी कोई कमी नहीं है, ये यूनिवर्स ने करवाया है, क्योंकि अगर नहीं करवाती तो इनकी अवेकनिंग नहीं होती। अब बस <laughs> टाइम आ गया है उनका, तो वो तो ये झेलेंगे, ठीक है, ये होकर ही रहेगा। और इस सबके होने के बाद कहीं ना कहीं आपकी भी अवेकनिंग हुई होगी या फिर होने वाली है। आपको भी समझ आएगा कि अनकंडीशनल लव क्या होता है, ट्रू लव क्या होता है, या फिर जब हम कोई विश अपनी आ, आ, रखते हैं अपने मन में, चाहते हैं कि वो पूरा हो, तो वो कैसे पूरी होती है। एक्चुअली जब हमारे हमारे कुछ ड्रीम्स होते हैं ना, उनको पूरा करने के लिए कई सारे प्रयास हम करते हैं, लेकिन एक चीज़ और कर देते हैं, डर अपने अंदर बिठा लेते हैं कि पता नहीं पूरा होगा या फिर नहीं। और जहाँ पर ये डर बैठ जाता है ना, वहीं चीज़ें ख़राब हो जाती हैं। तो कोई तो ऐसा ड्रीम है जो आपका टूटा है, और वो टूटा सिर्फ इसलिए है क्योंकि आपके अंदर से वो डर निकल जाए। जब वो टूट ही गया तो डर रहा ही नहीं है ना। तो अब जब आप मैनिफेस्ट करोगे, अब जब आप कुछ मांगोगे, तो आप बिना किसी डर के मांगोगे और तुरंत वो आपको मिल जाएगा, ये होगा। और अगर आपने कुछ ऐसा किसी के साथ किया है तो भाई आपकी जर्नी शुरू होने वाली है, तैयार हो जाएं। मैं हमेशा कहती हूँ कर्म करने से पहले सोचना चाहिए, ठीक है। लेकिन आपके लिए अच्छा है, एक्चुअली आपके लिए अच्छा है, आपको भी क्लैरिटी मिल जाएगी। देखते हैं, बैलेंस बनाकर रखना भाई अपने अंदर, ठीक है। सफरिंग ज़रूरी होती है। चैनल आपको किसी पर्पस से यहाँ पर लाया गया है, मैं फिर से वही कहूँगी, और वो कहीं ना कहीं पर्पस आपने नहीं देखा और नहीं देख रहे हैं, इसीलिए ये सारी दिक्कतें हो रही हैं। सफरिंग्स हैं क्योंकि आपकी जो सोल है उसको इवॉल्व किया जाए। एंड कार्मिक क्लींजिंग हो रही है, गार्डियन Angels हैं, उनसे प्रे किया कीजिए आप लोग अपने लिए, ठीक है। उनको प्रे करिए, उनको कहिए हमें हील करें, हमारी रक्षा करें, सुरक्षा करें, और हमें बताते रहें कि हमें किस वक्त क्या करना है। हम्म, recovery, need to heal, heal करो खुद को भी और दूसरों को भी, ठीक है। इसीलिए यहाँ पर चैनल का कार्ड आया है, खुद को भी आपको हील करना है, दूसरों को भी हील करना है। और बेहतर होगा कि जो आप चाहते हैं उसको मैनिफेस्ट करते रहें। हो सकता है सिचुएशन कुछ ऐसी हो गई हो जब आपको लग रहा है कि अब अब जब आप मैनिफेस्ट करोगे तब भी कुछ पूरा नहीं होने वाला, लेकिन Angels आपको कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है। भले ही आपको ये लग रहा है कि सारे दरवाजे बंद हो गए हैं, लेकिन फिर भी आपको ट्राई करना है, ठीक है। आप ट्राई करें, आपकी विश पूरी होगी। कंप्लीशन, मैंने कहा ना कुछ है यहाँ पर, कुछ खत्म हुआ है। परसेप्शन, ठीक है, यहाँ पर कुछ ऐसा है कि कुछ चीज़ें ऐसी हुई हैं जो ख़त्म हैं, लेकिन आपसे कहा जा रहा है कि अपने नज़रिए को बदलो। वो ख़त्म हुआ ऐसा ख़त्म नहीं हुआ है कि आगे अब कुछ हो ही नहीं सकता, ठीक है। एक नई शुरुआत होगी, एक नया साइकिल होगा। ख़त्म मतलब ऐसा नहीं है कि पूरी तरीके से ख़त्म हो गया, नहीं, एक नया साइकिल शुरू होगा, ठीक है। तो आपको रुकना नहीं है, डोंट स्टॉप, ठीक है। ये एनर्जी मैं फील कर पा रही हूँ। और कुछ होता तो मैं आपको बता देती, आपको पता है, क्लियरली मैं बोल देती हूँ। यहाँ पर कंप्लीशन, अगर, अगर आपने किसी को, आपने कोई कनेक्शन ख़त्म किया है तो मैं बता दूँ कि वो कनेक्शन ख़त्म नहीं हुआ है, अभी भी आपको उस पर काम करना है और जो यूनिवर्स है आपको वापस वहीं पर लेकर जाएगी जो आपने छोड़ा है, ठीक है। और अगर किसी और ने आपके साथ में कनेक्शन ख़त्म किया है या आपको चीट किया है तो मैं बता दूं कि अभी खात्मा नहीं हुआ, अभी ये बाकी है, बहुत कुछ बाकी है, ठीक है। तो रुको मत, जैसे मैनिफेस्ट कर रहे थे ना वैसे ही करते रहो, ठीक है। लेकिन अब डर निकाल देना अपने अंदर से, बस ये करना, क्योंकि डरने लायक कुछ रहा ही नहीं है ना, कुछ है जो खत्म हो गया है, है ना, लगता है ना आपको कि अब खत्म हो गया, तो बस अब डर तो रहना नहीं चाहिए। और जब डर नहीं है तो मैनिफेस्टेशन काम करेगी बेटे। Hold the space, yes, trust and see. मैं कहा ना, हम्म, ज़रूरी था ये होना। माउंटेन, स्टैंड योर ग्राउंड, आपको अडिग रहना है, ठीक है, छोड़ना नहीं है आपको। विश आपकी पूरी होगी, यकीन मानो, मैं यूं ही नहीं बोल रही, ठीक है। यहाँ से देखते हैं Angels आपको क्या बताते हैं। जो भी ड्रीम्स हैं आपके, जो भी आपकी विश है ना, वो पूरी होगी। गिव अप मत करना, ठीक है। और गिव अप ना करने का मतलब ये नहीं है कि 24 घंटे उसी के बारे में सोचते रहो, उसी के लिए रोते रहो, नहीं, मैनिफेस्टेशन करो, लॉ ऑफ अट्रैक्शन का यूज़ करो, यानी कि जो चाहिए उसको विजुलाइज किया और छोड़ दिया, लेट गो कर दिया, लेट गो करना सीखो, ठीक है। देखते हैं यहाँ पर Angels आपको क्या बताते हैं। There is something better for you, got it. आप जो चाहते थे उससे भी बेहतर कुछ आपको मिलने वाला है, इसलिए ये सब कुछ होना था। मेडिटेशन ब्रिंग्स आंसर्स, मेडिटेशन करो, आंसर आपको ज़रूर मिलेगा, ठीक है। वही मैं आपको बता रही थी, डोंट वरी। अगर कुछ खत्म हुआ है तो कुछ शुरू होने के लिए और कुछ बेहतर आपको मिलने के लिए, जो चीज़ें आप चाहते <coughs> जो चीज़ें आप चाहते थे ना, अब वो ऐसे मिलेंगी जैसे कि जहाँ पर आपका कमांड होगा, ठीक है, ये समझ लो। दर्द मिला है, जानती हूँ तकलीफ हुई है, लेकिन अब, अब सब कुछ अच्छा होने वाला है, डोंट वरी। ये पी लिया पानी और एक कार्ड मैं और निकालना चाहूँगी आपके लिए यहाँ से। सो, आपके लिए गाइडेंस क्या है, Apki Wish kaise poori hogi और kab poori hogi, मैंने आपको बताया है। गाइडेंस है कि आपको खुश रहना है, फॉरगिव करना है और <clears throat> और मेरे गले में हो गई है पता नहीं क्या खराश। यहाँ से एक कार्ड देख लेते हैं।
हम्म। थर्ड आई चक्रा पर काम कर लो अपने, ठीक है? मेडिटेशन कर लो, थर्ड आई चक्रा पर काम कर लो, जो चाहते हो वो मिल जाएगा, ज़रूर मिल जाएगा, बेहतर मिलेगा, पहले से भी बेहतर। मेडिटेशन करो लेकिन, ठीक है? ये पता है हुआ क्या है आपके साथ? ये जो चीज़ें ख़त्म हुई हैं ना, जो आपको लग रहा है कि ख़त्म हो गई हैं, हालांकि ख़त्म नहीं हुई हैं, लेकिन अभी दिख रहा है कि ख़त्म हो गई हैं, बस सिर्फ इसलिए हुआ क्योंकि आपने कहीं ना कहीं अपने इंट्यूशन की नहीं सुनी, आपने मेडिटेशन नहीं किया। इंट्यूशन आपकी बता रही थी बहुत पहले से कि बेटा ऐसा होना है, ऐसा होना है, लेकिन आप उसको सुन नहीं रहे थे। कोई बात नहीं है, अभी वही मैं <coughs> वही मैं आपको बता रही हूँ कि अभी भी देर नहीं हुई, आप मेडिटेशन करो, अपने सेवन चक्रास पर काम करो, सब ठीक हो जाएगा, ठीक है? गला मेरा जवाब दे गया <laughs> बहुत बोल लिया आज। तो गाइज़ ये थी आपकी रीडिंग, I hope आपको पसंद आई हो। आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे बताना ना भूलें, चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching the video, take care, love you all, bye bye.